सब्सक्राइब कीजिए techno Vikrant Channel को और बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए लेटेस्ट अपडेट वीडियो देखने के लिए। हेलो दोस्तों, techno vikrant में आप सभी का स्वागत है। फाइनली रियलमी वालों ने अपने Realme 9 Pro Plus के अंदर Realme UI 4.0 based on Android 13 का ऑफिशियल वर्जन रोलिंग आउट करना स्टार्ट कर दिया है। और इस अपडेट को मैंने अपने डिवाइस के ऊपर अपडेट करके इसका जो टेस्टिंग है काफी अच्छे तरीके से कंप्लीट कर लिया है। और इस वीडियो में मैं इसी अपडेट के बारे में बताऊंगा कि आपको कौन-कौन से न्यू फीचर्स देखने को मिलता है, कौन से बग्स फिक्स हुए हैं, साथ ही क्या कुछ नए चेंजेस देखने को मिलता है। तो यहाँ पर मैं इस अपडेट का कंप्लीट डिटेल बताने वाला हूँ दोस्तों, तो इसके लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पर फीचर्स और बग्स के बारे में बात करने से पहले यहाँ पर आप डिवाइस डिटेल चेकआउट कर सकते हैं, जहाँ पर आपको ऑफिशियल वर्जन देखने को मिलता है और Realme 9 Pro Plus का मॉडल नंबर RMX double three nine two देखने को मिलता है। बात की जाए इस अपडेट के बेसिक इंफॉर्मेशन की, तो यहाँ पर आपको C.05 का न्यू अपडेट देखने को मिलता है और इस अपडेट का जो साइज है one eighty seven point eighty eight M B का है और ये आपको Realme UI 4.0 के अपडेट के साथ official version I mean stable update देखने को मिल जाता है। बात की जाए इस अपडेट के बाद इसके एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच की, तो यहाँ पर आपको एंड्रॉयड 13 देखने को मिलता है और फिफ्थ दिसंबर 2022 के साथ करंट मंथ का latest enhance Android security patch देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की, तो सिस्टम के अंदर यहाँ पर सिस्टम में जो भी छोटे मोटे नॉन इशू थे, बग्स वगैरह देखने को मिलता था, उसको यहाँ पर फिक्स करके पूरे के पूरे सिस्टम परफॉर्मेंस और उसके ओवरऑल सिस्टम स्टेबिलिटी को ऑप्टिमाइज एंड इम्प्रूव किया है, जिससे कि और भी बेटर एक्सपीरियंस देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ। साथ ही दोस्तों यहाँ पर डायनामिक कंप्यूटिंग इंजन को और भी बेटर तरीके से ऑप्टिमाइज करके इम्प्रूव और स्टेबल किया है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर सिस्टम स्पीड, स्टेबिलिटी और बैटरी लाइफ, एप्स एक्सपीरियंस को और भी बेटर तरीके से ऑप्टिमाइज करके इम्प्रूव और बेटर किया है, जिससे कि आपको और भी बेटर एक्सपीरियंस के साथ dynamic computing engine, speed, battery life, apps experience वगैरह जो है और भी बेटर देखने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की, तो यहाँ पर दोस्तों इंडिया में काफी सारे लोकेशन में 5G जो है चालू हो चुका है। तो यहाँ पर इस अपडेट के साथ 5G network का प्रॉब्लम देखने को मिलता है। किसी किसी यूजर का 5G network जो है प्रॉपरली कनेक्ट नहीं हो पा रहा है, तो ये प्रॉब्लम इस अपडेट के साथ देखने को मिल जाता है।
इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो अगर दोस्तों आप चार्जिंग में लगाते हैं तो उस टाइम पर आपको प्रॉपरली चार्जिंग देखने को मिलता है, लेकिन अगर आप चार्जिंग से उसको अनपिन कर देते हैं या निकाल देते हैं तो उस टाइम पर भी आपको मैसेज शो होता है कि आपका फोन जो है चार्जिंग में कनेक्ट है। तो उस प्रॉब्लम को भी इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आपको चार्जिंग करने के टाइम पर बेटर एक्सपीरियंस देखने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों कैमरा के अंदर। अगर दोस्तों आप कैमरा यूज करते हैं फोटो वगैरह लेने के टाइम पर आपको लोकेशन का जो वाटर मार्क है वो शो नहीं होता था, तो इस फीचर्स को यहाँ पर ऐड कर दिया है। अभी दोस्तों आप सेटिंग में जाते हैं और वाटर मार्क से लोकेशन वाला फीचर्स को ऑन करते हैं तो आप जैसे ही फोटो लेते हैं तो आपको वाटर मार्क में वहां पर लोकेशन और स्टेट का वाटर मार्क देखने को मिल जाता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो फिंगरप्रिंट के अंदर यहाँ पर दोस्तों कुछ कुछ सिचुएशन में कोई कोई यूजर का फिंगरप्रिंट जो है प्रॉपरली फिंगर को रिकॉग्नाइज नहीं कर पाता था, जिसकी वजह से फोन अनलॉकिंग में प्रॉब्लम फेस होता था। साथ ही दोस्तों फिंगरप्रिंट इनरोल करने के टाइम पर वो फेल हो जाता था, तो उस प्रॉब्लम को इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आपको बेटर एक्सपीरियंस देखने को मिलता है fingerprint unlocking and enrolment time पर। साथ ही दोस्तों कुछ कुछ सिचुएशन में अगर आप फिंगरप्रिंट को अनलॉक करते थे तो उस टाइम पर स्क्रीन जो है ऑन नहीं होता था, फिंगरप्रिंट से अनलॉक हो जाता था लेकिन स्क्रीन जो है ऑन नहीं होता था, तो उस प्रॉब्लम को भी इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है। इसके अलावा दोस्तों अगर आप डार्क मोड में फिंगरप्रिंट से अनलॉक करते थे तो वो प्रॉपरली अनलॉक होता था, लेकिन यहाँ पर काफी ज्यादा फ्लिकरिंग इशू देखने को मिलता था। I mean dark mode के टाइम पर अगर आप अनलॉक करते थे तो आपको स्क्रीन फ्लिकरिंग का प्रॉब्लम फेस होता था, तो उस प्रॉब्लम को भी इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आप डार्क मोड में अनलॉक करते हैं तो आपको बेटर एक्सपीरियंस देखने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों नोटिफिकेशन पैनल में। यहाँ पर देखेंगे दोस्तों आपका जो नोटिफिकेशन पैनल है जिसमें जो दो बड़ा टोगल्स रहता है वो थोड़ा और भी बड़ा देखने को मिलता है। पहले दोस्तों वो थोड़ा छोटा देखने को मिलता था, लेकिन इस अपडेट के साथ पहले से थोड़ा हल्का बड़ा देखने को मिल जाता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों आइकन स्टाइल में। यहाँ पर देखेंगे दोस्तों जो आपको डिफॉल्ट वाला आइकन स्टाइल देखने को मिलता था उसमें इस अपडेट के साथ एक्वामार्फिक नाम जो है चेंज कर दिया है। पहले डिफॉल्ट रहता था, अब उसमें एक्वामार्फिक नेम जो है ऐड कर दिया है।
इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों आइकन पैक्स में। यहाँ पर दोस्तों रियलमी ने अपना न्यू आइकन पैक्स ऐड कर दिया है। आई I mean mean, जो आइकन्स देखने को मिलता है उसमें आपको टेक्सचर स्टाइल में हल्का हल्का टेक्सचर के रूप में आइकन्स के ऊपर देखने को मिल जाता है। आप यहाँ पर देखेंगे तो आपको यहाँ पर टेक्सचर देखने को मिल जाता है, जैसे कॉन्टेक्ट में मैसेज वगैरह या फाइल मैनेजर वगैरह में आपको टेक्सचर टाइप का आइकन्स में देखने को मिलता है। आप यहाँ पर बारीकी से देखेंगे तो देख सकते हैं। वैसे भी दोस्तों कैमरा में ये शायद ही दिखाई दे रहा होगा, लेकिन यहाँ पर आपको टेक्सचर में आइकन्स वगैरह देखने को मिल जाता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों अबाउट डिवाइस में। यहाँ पर देखेंगे दोस्तों जैसे ही आप अबाउट डिवाइस में जाते हैं तो यहाँ पर ऊपर के साइड में आपको रियलमी यूआई लिखा रहता है, वहां पर आपको छोटा सा रियलमी यूआई 3.0 देखने को मिलता था। लेकिन दोस्तों रियलमी यूआई 4.0 लॉन्च हुआ है, उसके बाद जो है अपडेट में आपको रियलमी यूआई 4.0 देखने को मिल जाता है। तो ये एक छोटा सा चेंजेस भी अबाउट डिवाइस के अंदर देखने को मिलता है। अब यहाँ पर आपको रियलमी यूआई 4.0 फाइनली देखने को मिल जाता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर, home screen and lock screen के अंदर swipe down on home screen में। यहाँ पर दोस्तों ट्रायल वर्जन के अपडेट के बाद किसी किसी यूजर को सेल्फ ऑप्शन देखने को नहीं मिलता था, लेकिन दोस्तों इस अपडेट के बाद आपको सेल्फ ऑप्शन देखने को मिल जाता है। जैसे ही आप सेल्फ ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे और होम स्क्रीन को आप नीचे की साइड स्वाइप डाउन करेंगे तो आपको यहाँ पर सेल्फ ऑप्शन या सेल्फ फीचर्स देखने को मिल जाते हैं, जिसमें आपको बड़े-बड़े टोगल्स के साथ न्यू फीचर्स देखने को मिलता है। तो आपको फाइनली इस अपडेट के बाद सेल्फ फीचर्स देखने को मिल जाता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों ऑटो ब्राइटनेस का। यहाँ पर दोस्तों जो ऑटो ब्राइटनेस का ऑप्शन है उसको अगर आप अनचेक करते हैं, I mean of रखते हैं ऑटो ब्राइटनेस को, तो भी कुछ कुछ सिचुएशन में या किसी किसी टाइम पर ऑटो ब्राइटनेस जो है ज्यादा और कम हो जाता है। ऑटोमेटिक वाला ऑफ रहता है उसके बाद भी। यहाँ पर देखेंगे जैसे ही ऑफ रखते हैं और किसी फंक्शन या फीचर्स वगैरह को या किसी भी इमेज वगैरह को ओपन करते हैं तो उस टाइम पर जो ब्राइटनेस का बार है वो ऑटोमेटिक चलता रहता है। I mean brightness ज्यादा हो जाता है, कम करने के बाद भी वो ज्यादा हो जाता है, ऑटोमेटिक एडजस्ट हो जाता है। तो ये प्रॉब्लम दोस्तों ट्रायल वर्जन से देखने को मिल रहा है और अभी बीटा वन और बीटा टू रिलीज हो गया है, फिर भी ये प्रॉब्लम फिक्स नहीं हुआ है। इसके अलावा बात कीजिए अगले बक्स की तो वो आपको मिलता है दोस्तों लैंडस्केप मोड में। यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे तो यहाँ पर पोर्ट्रेट मोड में आपको डाटा यूजेस का ऑप्शन देखने को मिलता है। लेकिन दोस्तों अगर आप लैंडस्केप मोड में मूवी या गेम वगैरह खेलते हैं या किसी भी फीचर्स को यूज करते हैं तो आपको डाटा यूजेस का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है। तो ये एक बक्स भी देखने को मिल जाता है।
इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर, नीचे की साइड एप्स के अंदर रिकवर सिस्टम एप्स में। यहाँ पर दोस्तों ये फीचर्स पहले भी था, लेकिन इस फीचर्स के अंदर अगर आप सिस्टम एप्स को अनइंस्टॉल कर देते थे तो अनइंस्टॉल करने के बाद भी इस फीचर्स में एप्स का लिस्ट शो नहीं होता था, I mean blank देखने को मिलता था। तो इसको इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है। अब दोस्तों अगर आप किसी भी सिस्टम एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल कर देते हैं तो आपको यहाँ पर उसका लिस्ट देखने को मिल जाता है, जिससे कि आप उसको फिर से इंस्टॉल करना चाहते हैं तो आप यहाँ से रिकवर सिस्टम एप्स से इंस्टॉल भी कर सकते हैं। पहले शो नहीं होता था, लेकिन अब देखने को मिल जाता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों स्मार्ट विजिट्स के अंदर। यहाँ पर देखेंगे दोस्तों आप जैसे ही होम स्क्रीन को पिंच करते हैं और ऊपर की साइड प्लस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको स्मार्ट विजिट्स का ऑप्शन देखने को मिलता है। लेकिन अभी दोस्तों आपको कुछ न्यू डिजाइन देखने को मिल रहा है। आप देख सकते हैं यहाँ पर पहले सेल्फ विजिट से ही केवल शो होता था, अभी दोस्तों यहाँ पर हाईलाइट्स का और नोट्स वगैरह, फेवरेट कॉन्टेक्ट वगैरह का न्यू टोगल्स या फिर न्यू लेआउट देखने को मिलता है, जो कि पहले देखने को नहीं मिलता था। तो ये एक न्यू चेंजेस स्मार्ट विजिट्स के अंदर देखने को मिल जाता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंजेस की तो वो आपको मिलता है दोस्तों एनिमेशन में। यहाँ पर देखेंगे दोस्तों आपको जैसे ही फोल्डर ओपन करते हैं या क्लोज करते हैं तो पहले क्या होता था कि फोल्डर का सर्कल भी देखने को मिलता था, लेकिन दोस्तों बीटा अपडेट के बाद यहाँ पर फोल्डर का सर्कल देखने को नहीं मिलता है। आप जैसे ही फोल्डर ओपन करते हैं तो इसका एनिमेशन भी आपको चेंज देखने को मिलता है, फ्लैश के रूप में देखने को मिलता है। और साथ ही दोस्तों जो फोल्डर का लेआउट देखने को मिलता था, I mean cut out देखने को मिलता था, उसको भी यहाँ पर से हटाकर पूरे के पूरे स्क्रीन को ब्लर कर देता है। तो ये काफी कूल लुक देखने को मिलता है दोस्तों, ये पहले से काफी बेटर देखने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंजेस की तो यहाँ पर दोस्तों Realme UI 4.0 के अपडेट के बाद जो ऑपरेटर नेम रहता है, I mean SIM का जो नेम रहता है, जैसे एयरटेल, जियो, इस टाइप से सिम का जो नेम रहता है वो दो बार लिखा हुआ देखने को मिलता था, जिसको इस अपडेट के बाद चेंज कर दिया है। आपको जियो डैश करके फिर से जियो लिखा रहता था, उसको यहाँ पर चेंज करके आपको सिंपल जियो बस लिखा हुआ देखने को मिलता है। तो ये छोटा सा चेंजेस भी आपको इस अपडेट के साथ देखने को मिल जाता है। एंड गाइस बात की जाए इस अपडेट के बाद इसके बैटरी परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं इसका जो बैटरी परफॉर्मेंस है वो पहले से बेटर देखने को मिलता है। पहले दोस्तों कोई कोई ऐप्स काफी ज्यादा बैटरी कंज्यूम करता था, जिसकी वजह से काफी ज्यादा बैटरी ड्रेनिंग का प्रॉब्लम फेस होता था। तो उस प्रॉब्लम को इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आपको better battery backup, battery usage देखने को मिलता है। साथ ही दोस्तों अगर आप चार्जिंग करते हैं तो आपको बेटर चार्जिंग स्पीड देखने को मिलता है, लेकिन दोस्तों चार्जिंग करने के टाइम आपको थोड़ा हीटिंग इशू देखने को मिल जाता है।
एंड गाइस बात की जाए इस अपडेट के बाद इसकी गेम परफॉर्मेंस की, तो इसका जो गेम परफॉर्मेंस है वो पहले से काफी बेटर देखने को मिलता है। पहले जो गेम में लेगिंग इशू, बीच बीच में jitter issue, frame drop issue वगैरह देखने को मिलता था, उसको यहाँ पर फिक्स करके गेम के परफॉर्मेंस को बूस्ट कर दिया है, जिससे कि अब आप गेम खेलते हैं, गेम प्ले करते हैं तो आपको बेटर एक्सपीरियंस के साथ गेम प्ले देखने को मिलता है। लेकिन दोस्तों अगर आप गेम खेलते हैं तो आपको थोड़ा हीटिंग इशू देखने को मिल जाता है। तो ये रहा इस अपडेट का फुल रिव्यू। दोस्तों ये अपडेट आपको मिला है कि नहीं मिला है, और अगर मिला है तो आपको कौन-कौन से बग्स देखने को मिलता है, आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो इतना ही था दोस्तों इस वीडियो में। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care दोस्तों।